हेलो फ्रेंड्स, कार में लगा हुआ chrome अच्छा लगता है, देखने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन जब वो रस्टी हो जाता है, उसके ऊपर निशान आ जाते हैं और उसके ऊपर रस्ट लगने लगता है, तो वो अच्छा नहीं लगता। ऐसा लगता है कि अब उसको निकाल दिया जाए। एक्सेसरीज जो अलग से लगाई है उसको तो हम निकाल सकते हैं, लेकिन कार के साथ जो बैचिंग लगी हुई आती है अक्सर वो रस्टी हो जाती है, उसको क्या करेंगे, उसको तो निकाल भी नहीं सकते। और वो कई बार कार वॉश करवा लें या कुछ भी करवा लें, ये क्लियर नहीं होता, ये वैसा ही रहेगा। आप कितना भी कार वॉश वाले को दीजिए वो आपको ऐसा ही छोड़ के दे देंगे, उसके ऊपर रस्टिंग और बढ़ती चली जाएगी। और या फिर इसके ऊपर कुछ गलत केमिकल का इस्तेमाल हो जाएगा, जैसे कि कार वॉश वाले को दिया और उसने कोशिश की अपने कुछ भी केमिकल लगा के उसको क्लियर करने की, तो उस पोजीशन में क्या होगा कि हमारी वो बैचिंग उस समय तो साफ होगी, लेकिन कुछ दिनों बाद वो ख़राब हो जाएगी। तो सिंपल स्टेप है, कोई भी कर सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और दिखाता हूँ मैं कैसे करना है। देखिए चाहिए इसमें क्या, सिर्फ एक चाहिए हमको लेमन, आधा कटा हुआ लेमन और एक इनो का पाउच, बस ये दो चीज़ें हैं। इन दो चीज़ों से हम इजीली इसको साफ कर सकते हैं और साफ भी ऐसा कर सकते हैं कि बिल्कुल क्लियर क्रिस्टल होगा, जैसा कि आपने ये नया इंस्टॉल किया था सेम बिल्कुल वैसा ही होगा। करना क्या है, देखिए इनो का पाउच मैंने खोला, लेमन लिया और लेमन के ऊपर मुझे इसके इनो को डालना है। ऐसा कुछ भी नहीं कि कोई कटोरी हो या उसमें मिक्स करना पड़े, ऐसा कुछ भी ज़रूरी नहीं, कुछ भी आप मिक्स करो, मिक्स कर लो, वो आपकी मर्जी है, लेकिन ये सिंपल स्टेप है। नींबू के ऊपर आपने रखा और नींबू के ऊपर रखने के बाद फिर इसको जहाँ पे रस्टी पार्ट्स हैं, यानी कि जिस एरिया पे भी आपको लगता है कि रस ज़्यादा है, वहाँ पे इसको रखिए हल्का सा और हल्का सा प्रेस कीजिए। फिंगर से प्रेस करेंगे और लेमन का थोड़ा सा जूस बाहर आएगा, इनो के साथ मिक्स होगा और मिक्स होते हुए तुरंत उस रस्टी सरफेस पे अप्लाई हो जाएगा। इसी तरह से इसको घुमाते हुए अप्लाई करेंगे। जिस जिस पार्ट्स पे आपको ऐसा लगता है कि हाँ रस ज़्यादा है, वहाँ पे थोड़ा सा इनो आप एक्स्ट्रा डाल दीजिए, अदरवाइज ऐसा कोई इशू नहीं है। देखिए यहाँ मुझे लगता है कि थोड़ा सा मुझे ज़्यादा ज़रूरत है, तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और इनो लिया। नींबू वही है, अभी आधा जो हाफ कटा हुआ नींबू है वही है, ऐसा नहीं कि अभी एक और भी ज़रूरत पड़े। और इस पूरे जितना भी ये हाफ कटा हुआ नींबू है, इसी नींबू से मैं लगभग गाड़ी में जितना भी मेरे chrome पार्ट्स लगे हैं सबको क्लियर कर सकता हूँ। और मेरी कार में कुछ अलग से एक्सेसरीज लगी हुई हैं, जैसे कि ये डोर हैंडल और फ्रंट ग्रिल और कई जगह लगे हैं। और ये सारी चीज़ें तो चलिए ठीक है, अगर मैं साफ ना भी करूँ इनको निकाल सकता हूँ, लेकिन ये जो बैचिंग है कंपनी की, इसके साथ क्या करेंगे, इसको तो निकाल ही नहीं सकते। तो और ये होता क्या है कि ये जब रस्टी हो जाता है तो बहुत ज़्यादा ख़राब दिखता है, तो इसके ऊपर भी मैंने अप्लाई किया है। और ये पीछे की जो लाइट है, ये लाइट के ऊपर भी मेरे देखिए पूरा chrome का कवर लगा हुआ है, इसको भी मैंने अप्लाई किया, पूरा अच्छे से अप्लाई किया। और अभी वो लेमन वही चल रहा है मेरा जो मैंने हाफ कट किया है। अब उसमें हल्का हल्का प्रेस करता रहता हूँ और फिर उसको चलाता हूँ। इसके अंदर क्या होता है कि देखो ऊपर से रस्ट तो है ठीक है, लेकिन अंदर की तरफ इसके अंदर गंदगी जमा हो जाती है, तो इसके ऊपर भी अप्लाई कर देंगे तो वो डिसॉल्व होगा वहाँ पे, और जब हम साफ करेंगे तो वो अच्छे से साफ होगा। लेकिन क्या करना है, अभी इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ देना है हमको, और पाँच मिनट बाद ये देखिए ऐसे सूख जाएगा। सूखने के बाद हल्का सा स्प्रे किया मैंने, सिंपल पानी लिया इस बोतल में, मैंने स्प्रे किया और स्प्रे करने के बाद जैसे ही उंगली से इसको मैं हिला रहा हूँ तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मिट्टी इस पे से साफ हो रही है।
जैसे मिट्टी लगी हो और हमने इसको पानी से धोया हो, वो टोटल डिसॉल्व हो गया, उसको क्लियर हो गया वहाँ से। कुछ भी मुझे ऐसा रब करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। हाँ, लेकिन जहाँ पे अंदर की तरफ है, जहाँ इतना पहुँचा नहीं था वो, तो वहाँ पे मुझे थोड़ा सा रब करना पड़ेगा। हल्का सा रब किया, सिर्फ पल उंगली से कर लिया, ऐसा कुछ भी नहीं है। और ये मैंने साफ किया माइक्रोफाइबर टॉवल से। क्लियर है, इतना क्लियर है कि इसमें अभी आप फेस भी देख सकते हैं मेरा, क्लियर है, बिल्कुल ब्रांड न्यू। जैसा ये ब्रांड न्यू था बिल्कुल वैसा हो गया। अब इसको मुझे निकालने की ज़रूरत नहीं है। और कई बार होता यही है कि chrome पार्ट्स जब ख़राब हो जाते हैं तो हम उनको निकाल के फेंक देते हैं, तो यहाँ पर ये तो कम से कम निकालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, अगर आपका पूरा क्रोम ऊपर से उखड़ चुका है तो फिर वो रिस्टोर नहीं होगा। कहीं आप लोग अगर ऐसा सोच रहे हो कि वो भी रिस्टोर हो जाएगा तो वो इससे रिस्टोर नहीं होगा। chrome पार्ट्स होते हैं, उसके ऊपर जो रस्ट आ जाती है वो आपको ऐसा देखने से दिखेगा कि अंदर से निकली, लेकिन वो ऊपर से होती है। तो देखिए ये ऊपर की रस्ट पूरी क्लियर हो गई। पीछे की लाइट थी, लाइट का जो कवर है इस पर भी हमने अप्लाई करके छोड़ा था। अब इसको साफ कर लेंगे। सिंपल उसी तरह से मैंने साफ किया और ये बैचिंग भी साफ की। बैचिंग में अगर बीच में आपको लगता है तो हल्का सा यहाँ पे ब्रश का अप्लाई कीजिए। ब्रश ज़्यादा ऐसा जोर से भी नहीं चलाना है, अंदर अंदर ब्रश आप क्लियर करेंगे तो पूरा साफ हो जाएगा। और अभी देखिए बिल्कुल ये क्लियर हो चुका है, बिल्कुल साफ हो चुका है। वीडियो अगर अच्छी लगे तो इस बार लाइक जरूर कीजिएगा। लाइक करने के साथ कमेंट बॉक्स में अगर कुछ लिखते हैं तो मुझे अच्छा लगता है, थोड़ा सा हौसला मिलता है वीडियो अच्छी बनाने का। कोशिश करता हूं कि कुछ बेहतर आपको दे पाऊं। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.